नमस्कार, न्यूस्क्लिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है, मेरा नाम है सत्यम सबसे पहले नदर डालते हैं आज की सुर्खियों पर दिल्ली दंगे में पहला आरोपी दोशी करार, दिनेश यादव को पाँच साल की सजा जेन्यू में यौन शोशन की घटना के बाद जी एस कैश की मांग हुई तेज चुनाव अपडेट में चंदरशेखर लड़ेंगे गोरखपूर से चुनाव, गोवा में एंसीपी शिव सेना का गठबंधन और कोविड अपडेट में तीसरी लहर में 24 घंटे में तीन लाग से ज्यादा नए मामले अब खबरे देखते हैं विस्तार से उत्तरपूर्वी दिल्ली में फरवरी 2020 में हुए मुस्लिम विरोधी दंगे के मामले में गुरुवार को पहली सजा होई डिल्ली की कडकर ढूमा कोट ने दिनेश यादा नाम के शकस को पांट साल की सद़ा सुनाई है यादव को एक महिला के घर में लूट और आगजनी के मामले में पांट साल की कैद दी गई है दिली के गोकुलपुरी के भागी रती विहार में 70 साल की महिला मनोरी का घर है जिसमें लूट पाट कर आगजनी करने के आरोप में कोर्ट ने इसी इलाके में रहने वाले दिनेश यादव को दोशी पाया है इस मामले में कोर्ट ने दो पुलिस कर्मियों के बयान को एहम माना है उन्होंने बताया कि दिनेश उस भीड का हिस्सा था जो हिंसा पर उतारू थी हाला कि उन्होंने दिनेश को मनोरी का घर जलाते हुए तो नहीं देखा लेकिन कोर्ट ने कहा कि अगर कोई गयर कानूनी भीड का हिस्सा है तो वो बाकी दंगाईयों की तरह हिंसा के लिए उतना ही जिम्मेदार है दंगे से जुड़े एक और मामले में फैसला सुनाया जा चुका है हाला कि उसमें पांच आरोपी बरी कर दिये गए हैं अब बात करते हैं JNU की जवारलाल नहरू युनिवस्टी में सोमवार 16 जन्वरी की रात को एक PSD चात्रा के साथ छेडखानी का मामला सामने आया जिसके बाद पुलिस ने आरोपी चात्र पर मामला दर्ज कर लिया था मगर वो अभी तक फरार है इस घटना के बाद केमपस में एक बार फिर से GS Cash यानि Gender Sensitization Committee Against Sexual Harassment को लागू करने की मांग उठने लगी है JNU चात्रसंग के हवान पर आज रात 9 बजे से केमपस में Reclaim the Night के नाम से एक मार्फ निकाला जाएगा जिसमें चात्र-चात्राएं एक सुरक्षित केमपस की मांग करने के साथ ही GS Cash को लागू करने और Internal Complaints Committee यानि ICC को खारज करने की मांग करेंगे बतादें कि GS Cash और ICC का विवाद लंबे समय से चल रहा है चात्र-चात्राएं लंबे समय से मांग कर रहे हैं कि ICC को खारज कर दिया जाए क्योंकि उसमें प्रशासन के व्यक्तियों को ही शामिल किया जाता है JNU चात्रसंग के अलावा JNU TA यानि JNU शिक्षक संग भी इस प्रदर्शन में शामिल रहेगा और अब जानते हैं विधान सभा चुनाव अपडेट उत्तर-प्रदेश में आजाद समाज पार्टी और भीम आर्मी के संस्थापक चंदरशेखर आजाद ने ऐलान किया कि वो गोरखपुर से CM आदितिनात के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे सपाया कॉंग्रेस से गटबंदन ना होने के बाद आजाद ने एक फैसला किया है उन्होंने कहा कि वो अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे और ये कि वो परिवर्तन की लड़ाई लड़ रहे हैं इसके अलावा आज AI MIM ने अपने उमीदवारों की तीसरी लिस्ट जारी कर दी सपा की बात करें तो कल अपढ़ना यादव के बाद आज अखलेश यादव के मौसा प्रमोद गुपता भी BJP में शामिल हो गए हैं इस बीच आज अखलेश यादव ने ऐलान कर दिया कि अगर उनकी सरकार बनती है तो वो राज में पुरानी पैंशन व्यवस्था जो थी उसको बहाल कर देंगे वहीं कॉंग्रेश की बात करें तो लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कैमपेइन का चहरा रही प्रियंका मौर्य आज BJP में शामिल हो गई है गोवा के विधायक विल्फेंड ने आज BJP से स्तीफा दे दिया इस बीच आज BJP ने अपने उमीदवारों की गोवा में एक और लिस्ट जारी की है गोवा में ही शिव सेना और NCP गठ बंदन करके चुनाव लड़ेंगे और कॉंग्रेस जो है वो इस गठ बंदन से बाहर है मतलब इसमें शामिल नहीं हुई है और अंत में बात कर लेते हैं कोरोना अपडेट की देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 3,17,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं इसमें से 1,5 लाग से ज्यादा मामले 5,5 राजियों महराश्र, करनाटक, केरल, तमिलाडू और गुजरात से हैं इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में 491 मरीजों की मौत हुई है और इस पीछ देश भर में कोरोना से 2,23,000 से ज्यादा मरीजों को ठीक किया गया लेकिन एक्टिव मामलों में आज फिर 93,000 मामलों की बढ़ोतरी हुई है जिसके बाद देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर करीब 19,24,000 तक पहुँच गई है वहीं वैक्सीन की बात करें तो देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 169,66,000,000 से ज्यादा डोस दी जा चुकी है जिन में से करीब 73,000,000 वैक्सीन की डोस पिछले 24 गंटों में दी गई आज न्यूस्क्लिक के डेली राउंड अप में सिर्फ इतना ही हमारी बागी खबरों के लिए आप हमारी वैबसाइट न्यूस्क्लिक.िंड पर जाईए और हमको यूट्यूब पर सबस्क्राइब कीजिए आप सब स्वस्त रहिए अपना खयाल रखिए देखने के लिए शुक्रिया